कास्ट, पुर्तगाली शब्द कास्टा से निकल कर आया है, जिसका अर्थ होता है जाती या नसल इस शब्द के बारे में मैं आज आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारी आज की खबरे इसी कास्ट से और इसके कुछ गुड्स और कुछ बैट से जुड़ी हुई है जब पुर्तगालियों ने पुर्तगाल से निकल के दुनिया में कॉलनाइजेशन शुरू किया था उस कॉलनाइजेशन यानि के उपनिवेश जब ये शुरुआत हुई थी तब पुर्तगाल के लोग अपने देश से दूसरे देशों में जा रहे थे और वहां के सब्वेता संस्कृतियों को दबा कर अपनी सब्वेता संस्कृति को बढ़ावा दे रहे थे इसे हम कॉलनाइजेशन कहते हैं मैं आपको कास का ग्यान क्यों दे रहा हूँ तोकि आज की हमारी खबर कास से ही निकल करा रही है बंगलूर के मशूर अभिनेता और मकल नीधी मद्यम के दीजनल पॉलिटिकल पार्टी के फाउंडर कमल हसन रविवार को एगमौर चेन्नई में एक बुक्स्टॉल और कल्चरल सेंटर का उदगाटन किया इस उदगाटन में उन्होंने कुछ ऐसी बात कही है जिनका आप तक पहुँचना बहुत ज़ादा जरूरी है इस बुक्स्टॉल और कल्चरल सेंटर का निर्मान फिल्म निर्माता वेंकर ट्रभू जिनने हम पी ए रंजीत के नाम से भी जानते हैं उनके द्वारा किया गया है इस उपलक्ष में दिये हुए अपने भाशन में श्री हसन ने कहा कि राजनीती में जाती यानि की कास्ट उनका सबसे मुख्य दुश्मन है उन्होंने बताया मैं 21 साल के उम्र से ये कह रहा हूं मैं तब से अभी तक की तुल्ला में परिपक्व यानि के मैच्यौर हो गया हूं और इस बात को मैं अपने कर्मों से व्यक्त करता हूं लेकिन मैंने उस विचार को नहीं बदला है उन्होंने कहा पहिये के आविश्कार के बाद ईश्वर मनुष्य का सबसे बड़ा आविश्कार है और अभी होना बाकि है मैं नीलम पानी पट्टू मयम याने की नीलम कल्चरल सेंटर उस लड़ाई के निरंदरता के रूप में देखता हूँ उन्होंने ये भी कहा कि जाती एक क्रूरतम हतियार है जिससे मनुष्य एक दूसरे के उपर वार करता है श्री हसन ने अंत में कहा कि मैयम और नीलम की वर्तनी अलग हो सकती है लेकिन प्रयास एक ही ही है भारत में जातियों से मेल खाता हुआ एक सिस्टम और हुआ करता था जिसे वर्ण सिस्टम कहते थे इस वर्ण सिस्टम में मनुष्य के पहचान उसके समाज में दिये जा रहे है योगदान से पता चलती थी सोने का काम करने वाले को हम सुनार कहते थे लोहे का काम करने में को लोहार कहते थे इस प्रकार अन्य-अन्य किस्म के काम करने वालों को उनके नाम से बुलाया जाता था सब कुछ सही डंग से चल रहा था और इसी में पुर्तगाली ले आते हैं कास सिस्टम इतनी पुरानी समस्या और आज भी हमें कभी राजनितिक तोर पे तो कभी नीजी तोर पे देखने को मिल जाती है अब आप बैंगलूरू के जैन कॉलेज का ही किस्सा देख लीजिए छे स्टुडेंट्स को निलंबित कर दिया गया है क्योंकि उन्होंने बियार अमबेडकर के बारे में मजाक उडाते हुए और भी कुछ ऐसी बाते कहीं हैं जिने आपका देखना और समझना बहुत जरूरी है इस महीने की शुरुवात में डॉक्टर बियार अमबेडकर और दलितों के खिलाफ आपत्ती जनक टिपनी करने के आरोप में निलंबत किये गए चात्र जैन कॉलेज से हैं अब हम आपको एक वीडियो दिखाने वाले हैं जिसमें आपको ये साफ तौर पर समझ में आ जाएगा किस तरह की अबद्रता बियार अमबेडकर और सभी दलित समाज के लोगों के प्रती दिखाई गई है आई ये इस वीडियो को गौर से देखें तौर से नच्ण दीख बॉड्ट प्रशब श्रींना पर पराच्छ फर ये जिखेंगा को एका प्रती अबद्रती दो कांई अबद्रती कि अाच्छ प्रतीर आपको एक प्रती इंडियोगवार्ण इस प्रकार की जाती सुचक समस्याएं आए दिन बढ़ती जा रही हैं क्या जाती वाद हमारा दुश्मन है या सरिफ समाज में अपने वर्चस्व को स्थापित रखने का जरिया आपके विचार आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं अगर आपको हमारा कारिकरम पसंद आया तो इसे लाइक और शेर करें और ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए IBC24 के सोशल मीडिया प्लाटफर्म खबर बेबाग को सबस्क्राइब करें